नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे बी.ए. प्रथम वर्ष द्वितीय सेमेस्टर का हिंदी का प्रश्न पत्र आज हम हल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, जो आपका पेपर है वो कुछ इस तरह से आता है कि निम्नलिखित गद्यांशों में से किन्हीं दो की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। ये आपका पहला प्रश्न होगा जिसमें गद्यांश दिया होगा और आपको किसी दो की यहाँ पर व्याख्या करनी होगी। तो यहाँ पर जो पहला दिया हुआ है वो क्या है? सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम हैं। मैं तो पुरुषार्थ को ही सबका नियामक समझता हूँ। पुरुषार्थ को ही पुरुषार्थ ही सौभाग्य को खींच लाता है। हाँ, मैं इस युद्ध के लिए कभी उत्सुक नहीं था, कोमा मैं ही दिग्विजय के लिए नहीं निकला था। देखिए, क्योंकि हमें पता है कि हमारे सिलेबस में नाटक कौन सा लगा है, ध्रुव स्वामिनी नाटक है, जिसकी व्याख्या हमें करनी है और किसका लिखा हुआ है, जयशंकर प्रसाद का। तो सबसे पहले हम पॉइंट क्या बनाएंगे, प्रसंग का पॉइंट बनाएंगे और उसमें लिखेंगे कि हमारा जो नाटक है वो कौन सा नाटक है, वो नाटक है ध्रुव स्वामिनी, ये हम बताएंगे। और किसका नाटक है ये, जयशंकर प्रसाद का नाटक है। जब ये दोनों बातें हमें पता है तो उसके बाद हमें ये पता लगाना है कि जो यहाँ पर गद्यांश दिया है ये किसके आ, किसका संवाद है, किसने किससे कहा है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो कोमा, कोमा को कहा है, कोमा से कोई बात कर रहा है और कोमा से कौन कहता है मैं दिग्विजय के लिए नहीं निकला था, यानी कोई राजा बात कर रहा है और राजा यहाँ पर कोमा के साथ जुड़ा हुआ राजा यहाँ पर कौन सा पात्र है, वो है शकराज। तो इस तरह पहले आपको ढूंढना है कि ये किसकी बातचीत है, कौन किससे बात कर रहा है और किस लिए कर रहा है, किस प्रकार के भाव अभिव्यक्त हुए हैं। जब आपको ये पता चल जाएगा तो उसके बाद आप प्रसंग में बताएंगे कि ये किस घटना से जुड़ा हुआ संवाद है। यहाँ पर जब कोमा को पता चलता है कि किस प्रकार युद्ध की घड़ी आ गई है तो कोमा उसे समझाने का प्रयास करती है। सौभाग्य की दुर्भाग्य की बातें वो उससे कहती है कि व्यक्ति के जीवन में समस्याएं उसके द्वारा उत्पन्न की जाती है, वो अपने आप नहीं आती। कोमा ऐसा शकराज को कहती है कि जो समस्याएं हैं वो व्यक्ति स्वयं उत्पन्न करता है और हम उन समस्याओं में ही जो समस्याएं हम उत्पन्न करते हैं उसके साथ ही अपनी खुशी को ढूंढना शुरू कर देते हैं, यानी किसी पर विजय प्राप्त करना यानी हमारी खुशी का एक मार्ग ढूंढना। लेकिन क्योंकि वही व्यक्ति के जीवन में मंगल और सौभाग्य लाता है, जो उसका उल्लास है वही उसके जीवन में मंगल और सौभाग्य लाता है। तो ये बात सुनकर शकराज कोमा से कहते हैं, क्या कहते हैं, वहाँ पर हम व्याख्या शुरू करेंगे। तो हमारा दूसरा पॉइंट कौन सा रहेगा, व्याख्या का। शकराज कोमा की बात सुनकर कहते हैं कि सौभाग्य और दुर्भाग्य ये तो मनुष्य की दुर्बलता के नाम है कि मैं इस सौभाग्य और दुर्भाग्य पर से सहमत नहीं हूँ, क्योंकि मनुष्य अपनी दुर्बलता के कारण ऐसा मान लेता है। वो कमज़ोर अपने आप को जब कमज़ोर समझता है और कुछ अच्छा हो जाता है तो उसे सौभाग्य मान लेता है, कुछ बुरा हो जाता है तो वो कहता है कि ये मेरा दुर्भाग्य था। लेकिन शकराज इस बात से सहमत नहीं है। शकराज कहता है कि मैं तो पुरुषार्थ को ही सबका नियामक समझता हूँ। पुरुषार्थ क्या है? परिश्रम। परिश्रम को ही मैं सबका नियामक, निर्णय करता या निर्माण करता या निर्णय करता मानता हूँ। पुरुषार्थ यानी भुजाओं की शक्ति, भुजाओं के परिश्रम को ही मैं निर्णायक समझता हूँ। किसी सौभाग्य और दुर्भाग्य दुर्भाग्य में मैं यकीन नहीं करता। पुरुषार्थ को ही पुरुषार्थ ही सौभाग्य को खींच लाता है कि जब व्यक्ति परिश्रम करता है तो सौभाग्य अपने पास उसके, अपने आप उसके पास खींचकर चला आता है। हाँ, मैं इस युद्ध के लिए कभी उत्सुक नहीं था और जिस युद्ध की तुम बात कर रही हो, जिसका तुम विरोध कर रही हो, मैं कभी इसके लिए उत्सुक नहीं था, यानी मैं कभी नहीं चाहता था ये युद्ध हो। कोमा, मैं ही दिग्विजय के लिए नहीं निकला था। वो कोमा को कहता है कि मैं ही संसार को विजय करने के लिए नहीं निकला था। ये कार्य सबसे पहले किसने किया था? आर्य सम्राट समुद्रगुप्त ने ही ये परंपरा प्रारंभ की थी या ये विजय यात्रा प्रारंभ की थी। उन्होंने विजय के लिए अनेक युद्ध किए और वही शक साम्राज्य पर विजय करने के लिए आए थे। अब जो शकराज है वो उसी का प्रत्युत्तर दे रहे हैं। तो वो कहता है कि मैं केवल यहाँ पर जो समुद्रगुप्त ने जो विजय के लिए युद्ध शुरू किया था या विजय के लिए युद्ध करने के लिए आए थे, मैं तो केवल उनके निमंत्रण का उत्तर ही मात्र दे रहा हूँ। तो इस तरह से वो यहाँ पर अपने विचारों को अभिव्यक्त कर रहे हैं। कौन बात कर रहा है? शकराज बता रहे हैं। किससे? कोमा से। अब इसके बाद आप जो तीसरा पॉइंट बनाएँगे वो आप बनाएँगे विशेष का, यानी जब व्याख्या हमारी पूरी हो जाएगी तो तीसरा आप पॉइंट बनाओगे विशेष का। अब विशेष में आपको क्या बताना है कि मुख्य भाव क्या है। यहाँ पर शकराज कहते हैं कि गुप्त राज्य से वो युद्ध कर रहा है, वो उसकी मंशा नहीं थी, यानी वो उसकी इच्छा नहीं थी, बल्कि जो सम्राट समुद्रगुप्त हैं, यानी गुप्त वंश के जो राजा थे, उनकी इच्छा थी कि वो विश्व विजय करें। और शकराज कहते हैं कि मैं तो केवल उसका उत्तर मात्र दे रहा हूँ, यानी मैं उसका केवल प्रत्युत्तर दे रहा हूँ, अर्थात उस युद्ध का उत्तर देने के लिए यहाँ पर उपस्थित हूँ। तो ये मुख्य भाव है। दूसरी बात आपको क्या बतानी है कि भाषा कौन सी है। आप इनको पॉइंटों में भी बता सकते हैं। भाषा कैसी है? सरल भाषा है, पात्रों के अनुकूल साहित्यिक खड़ी बोली है। लेकिन आप बताओगे कि तत्सम शब्दावली की प्रधानता है। क्यों? क्योंकि जयशंकर प्रसाद का ये नाटक है और इनकी जो भाषा है वो संस्कृत से प्रभावित भाषा है, यानी तत्सम शब्दों की अधिक प्रधानता है। नाटक इन जो ये संवाद है इसमें गुण कौन सा है? ये प्रसाद गुण है। जो इस नाटक के इस संवाद में गुण है ये कौन सा है? प्रसाद गुण है। यहाँ पर अगर शब्द शक्ति की बात करें आप पॉइंट बना सकते हैं। यहाँ पर ये गुण का पॉइंट बनाया और गुण के बाद आप पॉइंट बना सकते हैं शब्द शक्ति का। शब्द शक्ति की अगर बात करें तो यहाँ पर इस गद्यांश में व्यंजना शब्द शक्ति की प्रधानता है। <clears throat> संवाद शैली है क्योंकि कोमा को संवाद के माध्यम से सकराज अपना उत्तर दे रहे हैं। इसके साथ साथ अगर बिंब की बात करें तो अनुभूति परक बिंब है। बिंब की अगर बात करें हम तो कौन सा बिंब है? अनुभूति परक बिंब का निर्वाह यहाँ पर हुआ है, क्योंकि ये सब बातें वो अनुभव कर रहा है, महसूस कर रहा है। यहाँ पर मेरा पेन कुछ ज़्यादा ठीक नहीं चल रहा है, इसलिए आप प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान दें। तो बिंब कौन सा है? अनुभूति परक बिंब का प्रयोग किया गया है। तो इस तरह आप किसी भी उसकी प्रसंग गद्यांश की जब व्याख्या करेंगे तो पहला पॉइंट प्रसंग का बनाएँगे, दूसरा व्याख्या का बनाएँगे और तीसरा विशेष का बनाएँगे। और विशेष में भी पॉइंट बनाएँगे, पहला भाव का, दूसरा भाषा का, तीसरा आप बताओ बताओगे कि गुण कौन सा है, चौथा आप बताओगे शब्द शक्ति कौन सी है और पांचवा यहाँ पर आप पॉइंट बनाओगे बिंब कौन सा है। तो इस तरह से आपका विशेष भी तैयार हो जाएगा। ऐसे अगर आप लिखोगे तो बहुत अच्छा आपकी व्याख्या हो पाएगी। दूसरा देखते हैं, सीधा तना हुआ अपने प्रभुत्व को साकार कठोरता अभ्रभेदी उन्मुक्त शिखर और इन क्षुद्र कोमल निरीह लताओं और पौधों को इसको चरणों में लौटना ही चाहिए ना। ये कौन बात कर रहा है? ये ध्रुव स्वामिनी बात कर रही है, क्योंकि ये नाटक के प्रारंभ का अंश है। इसमें ध्रुव स्वामिनी सामने खड़े हुए पहाड़ की ओर देखती है, जो पर्वत श्रृंखला है उसकी ओर देखते हुए कहती है कि सीधा तना हुआ, अपने मन के भावों को उस प्रकृति के उपादानों के साथ जोड़ती है। सीधा तना हुआ कौन है? पर्वत शिखर है। अपने प्रभुत्व को साकार कठोरता, उसका प्रभुत्व साकार हो रहा है, यानी उसका होना वहाँ पर सार्थक है। क्यों? अपनी कठोरता के कारण। अभ्रभेदी, आसमान को भेदने वाला, उन्मुक्त शिखर, उन्मुक्त जो शिखर है, किसका शिखर है यहाँ पर? पर्वत का शिखर, ऊपर बढ़ता हुआ आसमान को भेदने के लिए आगे बढ़ता हुआ जो शिखर है वो किसका है? पर्वत का शिखर है। और वो कैसे दिखाई दे रहा है? सीधा तना हुआ दिखाई दे रहा है। और इन, और ये जो क्षुद्र निरीह कोमल लताएँ हैं, हल्के फुल्के जो पेड़ पौधे उसके तलहटी में उगाए हैं, और पौधों को इसके चरणों में लौटना ही चाहिए ना। देखिए यहाँ पर मुख्य भाव जो है वो क्या है कि जो पर्वत है वो कठोरता का प्रतीक है, ऊपर बढ़ने का प्रतीक है, और जो नीचे लताएँ, बेल बूटे, पेड़ पौधे छोटे छोटे हैं, वो ऐसे ये मानती है क्योंकि जो पर्वत है वो शक्तिशाली है और जो इसके पास कोमल लताएँ हैं वो निरीह है, बेसहारा है। उन पौधों को सहारे के लिए इस पर्वत के चरणों में, इसकी शरण में ही रहना होगा, इसके चरणों में ही लौटना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है? पर्वत शिखर राजा है। राजा कौन है? रामगुप्त हैं। जो निरी कोमल लताएँ और जो पौधे हैं वो कौन हैं? स्वयं ध्रुव स्वामिनी है। और जो अन्य जिनका उस रामगुप्त पर कोई वश नहीं चलता, अर्थात किसी मजबूत व्यक्ति के चरणों में लौट कर ही हमें अपना स्थान निर्धारित कर लेना चाहिए, अर्थात हम उसके सहारे के बिना जीवित नहीं रह सकते या जीवन यापन नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जो भाव हैं वो करुणा के भाव हैं। जो ध्रुव स्वामिनी है वो दुखी है, उसके जो मन है वो दुखी है, इसीलिए वो अपने अस्तित्व को उन बेल बूटों के समान समझती है जो एक पर्वत शिखर के चरणों में अपना सहारा ढूंढते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि रामगुप्त के पास है, वो रामगुप्त के अधीन है, रामगुप्त की पत्नी होकर भी उसे अधिकार प्राप्त नहीं है, इसीलिए वो अपने आप को उन कमज़ोर लताओं के समान समझती है जो उस पर्वत शिखर के ऐसे लगता है कि वो उसके चरणों में अपना स्थान निर्धारण कर रही है। उसी प्रकार से ध्रुव स्वामिनी भी उसके चरणों में अपने, अपना स्थान निर्धारण करना चाहती है या उसकी, उसके अत्याचारों को सहन करते हुए चुपचाप अपना जीवन व्यतीत करने जैसे भाव यहाँ पर वो अभिव्यक्त कर रही है। तो इसमें भी आप वैसे ही करेंगे, प्रसंग बनाएंगे। जब आपको पता है कि किसका कथन है, ध्रुव स्वामिनी का कथन है, फिर उसकी आप व्याख्या करेंगे और विशेष में भी वही पॉइंट बनाएंगे जैसे मैंने आपको पहले बताए थे। भाषा कौन सी है, भाव कैसा है, इसमें ध्रुव स्वामिनी का भाव अभिव्यक्त हुआ है जिसमें वो अपने आप को बहुत ही बेबस और बेसहारा समझती है और उस प्रकृति के जो उपादान है, चाहे पर्वत है, पेड़ पौधे हैं, लताएं हैं, उनका उदाहरण देकर वो अपने जीवन की जो निरीहता है, जो उसके जीवन में जो कमी आ गई है या यूँ कहें कि वो अपने आप को बहुत ही बेसहारा समझ रही है, ऐसी परिस्थितियों का उन्होंने अपने भावों का यहाँ पर चित्रण किया है। उसके पश्चात भाषा कैसी है, भाषा के बाद आप बता सकते हैं यहाँ पर गुण कौन सा है, शैली कौन सी है, बिंब कैसा है, यानी ये सब विशेष के आप यहाँ पर पॉइंट बताएंगे। उसके बाद आगे देखते हैं, आगे क्या है, तुम्हारी स्नेह सूचनाओं की सहज प्रसन्नता मधुर आलापों ने जिस दिन मन के नीरव शून्य में संगीत की बसंत की ओर, यहाँ पर ये अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा, मैं बुक से देखती हूँ इसमें आगे लाइनों में क्या दिया हुआ है, आपकी बुक में भी ये दिया होगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर क्या है कि राजा तुम्हारी स्नेह सूचनाओं की सहज प्रसन्नता और मधुर आलापों ने जिस दिन मन के नीरस और नीरव शून्य में, नीरस यानी रस से रहित, यहाँ पर क्या आएगा, प्रसन्नता और मधुर आलापों ने जिस दिन मन के नीरस और नीरव शून्य में, नीरस क्या है? रस से रहित, और नीरव, नीरव यानी शोर से रहित, शून्य बिल्कुल शांत में संगीत की, वसंत की और मकरंद की, यहाँ पर और यहाँ पर क्या आएगा? मकरंद, ये आप देख लेना आपकी बुक में दिया हुआ है। मकरंद की सृष्टि की थी, उसी दिन से मैं अनुभूतिमयी बन गई हूँ। क्या वह मेरा भ्रम था? तो कह दो, कह दो वह तेरी भूल थी। अब आपको ये ध्यान में लाना है कि किस, कौन ये किससे बात कर रही है। ये कोमा है जो किससे बात कर रही है? शकराज से बात कर रही है। तो सबसे आप पहले आप प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग में आप ये बताएंगे कि कोमा बात कर रही है, किससे बात कर रही है? शकराज से बात कर रही है कोमा, ये आप यहाँ पर बताएंगे। तो कोमा बताती है किसको? शकराज को कह रही है, क्योंकि जो शकराज है वो ध्रुव स्वामिनी को बुला रहा है अपने दरबार में, अपने महल में। ध्रुव स्वामिनी के आने की जब सूचना मिलती है तो शकराज कोमा के प्रति उपेक्षा का भाव रखता है, यानी कोमा में वो रुचि नहीं दिखाता। तब कोमा आहत हो जाती है और अपने भावों को अभिव्यक्त कर रही है शकराज के सामने। कोमा क्या कहती है कि जिस दिन तुम्हारे अनुराग, अनुराग क्या है? प्रेम, कि जिस दिन तुम्हारे प्रेम, तुम्हारी तरफ से प्रेम के संकेत भरी मुस्कान मुझे मिली थी, सहज प्रसन्नता, यानी जिस दिन तुमने अपने प्रेम की मुस्कान मुझे बताई थी, तुम्हारी मुस्कान ने मुझे प्रेम के बारे में सूचना दी थी, तब से तुम्हारे जो मधुर आलाप, मधुर आलाप क्या है? मीठी मीठी प्यारी प्यारी बातों ने मेरे मन के नीरव नीरस यानी रस से रहित और बिल्कुल शून्य मन में संगीत की, वसंत की और इसके साथ साथ मकरंद, मकरंद क्या है? मिठास, मीठे रस की मादक लहर उत्पन्न कर दी थी, सृष्टि की थी यानी उत्पन्न कर दिया था कि जब से मुझे पता चला कि आप मुझसे प्रेम करते हो, तब से मेरे रूखे सूखे हृदय में प्रेम संगीत की मादक लहर भर गई थी। उसी दिन से मैं अनुभूति में बन गई थी, यानी उसी दिन से मैंने तुम्हारे प्यार को अनुभव करना, तुम्हारे प्रेम को अनुभव करना प्रारंभ कर दिया था। लेकिन अब वो प्रश्न करती है कि क्या वो मेरा भ्रम था? प्रश्न है यहाँ पर, देखो आप, प्रश्नात्मक चिन्ह है, प्रश्न चिन्ह, प्रश्न सूचक चिन्ह है। तो वो कहती है कि क्या वो मेरा भ्रम था, अर्थात मेरी भूल थी? कह दो, कह दो कि तुम एक बार कह दो कि तुम मुझसे प्रेम नहीं करते, वो तुम्हारी भूल थी। एक बार वो उत्तर मांग रही है, किससे? शकराज से उत्तर मांग मांग रही है अपने भावों के प्रति जो अनदेखापन शकराज ने किया है कोमा के प्रति, उसी का उत्तर वो मांग रही है, किससे? शकराज से।
तो अब प्रसंग के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे विशेष। विशेष में आपको क्या बताना है? सबसे पहले आप भाव बताओगे कि ये कोमा का कथन है और कोमा ये कहना चाहती है कि जिससे उसने प्रेम किया था, क्या उसके मन में स्वयं के लिए कोई अनुभूति नहीं है? और शकराज से ही वो पूछती है कि तुम सत्ता की लालसा में क्या अपने प्रेम को त्याग दोगे? ऐसी वो पूछना चाहती है कि सत्ता के लिए, पर नारी के लिए, पर नारी यहाँ पर कौन है? ध्रुव स्वामिनी। कि क्या तुम ध्रुव स्वामिनी के लिए मेरा त्याग कर दोगे? तो फिर अगर ऐसा है तो मेरे प्रति जो तुम्हारे भाव थे, क्या वो मेरी भूल थी? क्या वो प्रेम नहीं था? भाषा की अगर बात करें तो सरल भाषा है, पात्रों के अनुकूल भाषा है, खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग किया है, लेकिन ये तत्सम शब्दावली प्रधान भाषा है। यहाँ पर अगर गुण की बात करें तो माधुर्य गुण है, क्योंकि प्रेम के भावों की बात चल रही है। पहले हमने जो गद्यांश किया था वो कौन सा था? प्रसाद गुण था, लेकिन यहाँ पर गुण कौन सा है? माधुर्य गुण है। जहाँ पर प्रेम के भावों की बात चले वहाँ माधुर्य गुण आता है। व्यंजना शब्द शक्ति की प्रधानता है, संवाद शैली है, क्योंकि कोमा संवादों के माध्यम से अपने भावों को अन-, अभिव्यक्त कर रही है, और यहाँ पर भी अनुभूति परक बिंब का प्रयोग किया गया है। उसके बाद आगे जो अगर चौथी हम इसकी व्याख्या देखें, तुम सुंदर हो, आह कितनी सुंदर, किंतु एक कटार पर मुग्ध होकर उसे कोई अपने हृदय में नहीं डुबो सकता, फिर भी अपने लिए मैं कितना आवश्यक हूँ यह कदाचित तुम नहीं जानती। ये कौन कह रहा है? ये चंद्रगुप्त, रामगुप्त कह रहा है। किससे कह रहा है रामगुप्त? किससे कह रहा है? रामगुप्त ध्रुव स्वामिनी से कह रहा है। ये आपको जानना होगा या ये आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसका क्या लिखेंगे? प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग में आप बताएंगे कि ये जो गद्यांश है ये नाटक ध्रुव स्वामिनी से लिया गया है। इसके रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद है। ध्रुव स्वामिनी घटनाक्रम कौन सा है? ध्रुव स्वामिनी जब रामगुप्त से रक्षा के लिए कहती है कि मैं तुम्हारी पत्नी हूँ और तुम्हारा ये कर्तव्य बनता है कि तुम मेरी रक्षा करो, तब रामगुप्त क्या कहता है कि तुम सुंदर हो, कि माना तुम सुंदर हो, बहुत सुंदर हो, लेकिन कट-, सुंदर तो कटार भी होती है। कटार क्या होती है? छोटी छुरी या बर्छी। तो वो कहते हैं कि कटार तो सुंदर भी होती है, लेकिन उस पर मुग्ध होकर उसे अपने हृदय में नहीं घुसाया जा सकता, नहीं डुबोया जा सकता, यानी कटार की सुंदरता पर देखकर खुद को मृत्यु नहीं दी जा सकती। फिर भी अपने लिए मैं कितना आवश्यक हूँ, कि मेरे स्वयं के लिए मैं कितना ज़रूरी हूँ, ये शायद तुम नहीं जानती। तो यहाँ पर रामगुप्त कहता है कि तुम्हारी रक्षा, किसकी रक्षा? ध्रुव स्वामिनी की, कि तुम्हारी रक्षा से कहीं ज़्यादा ज़रूरी मेरा जीवन है, इसीलिए मैं शकराज के साथ संधि करने के लिए तैयार हूँ और तुम्हारी रक्षा नहीं करूँगा। क्यों? तुम सुंदर हो, लेकिन सुंदर तो कटार भी होती है, छुरी भी होती है, उसे इसका मतलब नहीं है कि उससे हृदय में डालकर खुद को मृत्यु दंड दो या खुद को मृत्यु दो। तो यहाँ पर रामगुप्त के विचार हैं, ध्रुव स्वामिनी से वो बातचीत कर रहे हैं।
अंतिम उसमें आ जाएगा विशेष क्या है। विशेष में रामगुप्त के भावों की यहाँ पर अभिव्यक्ति हुई है। रामगुप्त ध्रुव स्वामिनी को उसकी रक्षा करने से इनकार कर रहा है। उसके बाद भाषा आ जाएगी, गुण आ जाएगा। ये सारे पॉइंट जो मैं आपको बार बार बता रही हूँ, उन्हीं पॉइंटों को मिलाकर आप यहाँ पर विशेष लिखोगे। इसके बाद प्रश्न भी देख लेते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न यहाँ पर है। यहाँ पर क्या रहता है, दूसरे में दो प्रश्न पूछे जाते हैं और दोनों में से किसी एक का उत्तर देना है जो कि आठ नंबर का रहेगा। किसी भी प्रश्न को लिखने से पहले आप क्या करेंगे, उसकी भूमिका बनाएँगे और भूमिका में आप बताओगे कि जैसे यहाँ पर देखिए प्रश्न दिया है, ध्रुव स्वामिनी नाटक का उद्देश्य प्रतिपाद्य क्या है। उद्देश्य है, प्रतिपाद्य एक ही बात है, या मूल संवेदना हम कह सकते हैं एक ही बात है। कुछ भी पूछ लिया जाए तो आंसर वही रहेगा। तो सबसे पहले भूमिका बनाओगे कि ये नाटक जयशंकर प्रसाद का नाटक है जिसमें ध्रुव स्वामिनी मुख्य नायिका के रूप में है। इस नाटक का जो प्रतिपाद्य या उद्देश्य है वो इस प्रकार है। फिर आप इसके पॉइंट बनाओगे। जैसे मैं आपको ये करवा चुकी हूँ। सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या बनेगा, राष्ट्रीय एक साहसी राष्ट्रीय अध्यक्ष की स्थापना करना। दूसरा क्या है, हो सकता है इसमें नारी की समस्याओं को उजागर किया है जयशंकर प्रसाद ने नाटक के माध्यम से, जिसमें ध्रुव स्वामिनी है, कोमा है, मंदाकिनी है, ये प्रमुख नारी पात्र है जिसके माध्यम से नारी समस्या को उजागर किया है। तीसरा यहाँ पर विवाह की समस्या है। पुरुष अनेक विवाह कर सकता है लेकिन स्त्री दूसरा विवाह नहीं कर सकती अगर वो पहले पति से संतुष्ट नहीं है तो, अगर पहला पति उसका रक्षा नहीं करता है तो। तो यहाँ पर विवाह की समस्या उठाया है कि एक नारी को ये अधिकार क्यों नहीं है, क्योंकि जिस समय में ये नाटक लिखा गया था उस समय नारी को इतने ज़्यादा अधिकार कानून ने नहीं दिए थे। त्याग और उदारता की भावना पर बल है, किसके माध्यम से दिया है, चंद्रगुप्त के माध्यम से दिया है त्याग और उदारता। त्याग क्या करता है चंद्रगुप्त, अपने भाई के लिए गद्दी छोड़ देता है, फिर ध्रुव स्वामिनी का त्याग कर देता है, यानी त्याग और उदारता की भावना पर बल दिया है। प्रेम भावना का विस्तार है, वो भी चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी के माध्यम से बता सकते हैं। चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामिनी से प्रेम करते हैं लेकिन कभी व्यक्त नहीं करते, उनके सामने अभिव्यक्त नहीं करते, और वो उसकी रक्षा करते हैं तो निस्वार्थ प्रेम के भाव से ही उसकी रक्षा करते हैं। अत्याचार और दुष्प्रवृत्तियों की समाप्ति नाटक के माध्यम से करने का प्रयास किया है। किसका उदाहरण दे सकते हो, रामगुप्त जो कि एक अत्याचारी राजा है, उसके उदाहरण देकर आप ये पॉइंट स्पष्ट कर सकते हो। सातवां पॉइंट आपका बनेगा प्राचीन इतिहास की जानकारी हमें इस नाटक में से मिलती है। और आठवां पॉइंट बनेगा देशभक्ति की भावना जागृत करना, क्योंकि जिस समय में ये नाटक लिखा गया उस समय हमारा देश अंग्रेज़ों का गुलाम था, आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहा था। तो नाटक प्रेरित करता है कि हमें भी अपने देश के लिए अपना जीवन बलिदान कर देना चाहिए और उसे आज़ादी दिलवानी चाहिए। और अंत में जो आप पॉइंट बनाओगे बहुत ही ज़रूरी है, और वो आप बनाओगे निष्कर्ष का, जिससे पता चलता है कि आपका प्रश्न पूरा हो गया है। अंतिम पॉइंट आप निष्कर्ष का बनाओगे और बताओगे कि जो जयशंकर प्रसाद का नाटक है ये एक उद्देश्यपूर्ण नाटक है और इस नाटक, यह नाटक अनेक उद्देश्य को स्पष्ट करता है या अनेक उद्देश्य इस नाटक के लेखन के पीछे रहे हैं रचनाकार के या नाटककार के। तो इस तरह से आप इसका निष्कर्ष ज़रूर लिखेंगे, क्योंकि निष्कर्ष ये बताता है कि आपका जो प्रश्न है वो पूरा हो चुका है। अब दूसरा क्या है, कथानक के आधार पर ध्रुव स्वामिनी नाटक का विश्लेषण करना है। कथानक मैंने आपको बताया था, कथानक कैसा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए, ऐतिहासिक हो सकता है, पौराणिक हो सकता है, किसी विशेष घटना पर आधारित हो सकता है, किसी विशेष पात्र को आधार बनाकर कथानक की रचना की जा सकती है। ये कथानक की सारी विशेषताएँ बताओगे, लेकिन पहला काम आपको क्या करना है, पहला काम करना है भूमिका बनाने का। भूमिका में आप बताओगे कि ध्रुव स्वामिनी नाटक किसका है, इसके रचनाकार कौन है और ये नाटक, इस नाटक के मुख्य पात्र कौन है, और फिर आप बताओगे कि कथानक की विशेषता क्या होनी चाहिए, और अंत में निष्कर्ष में आप बताओगे कि ये जो कथानक है ये अपने आप में एक पूर्ण कथानक है, सफल कथानक है और इस नाटक को सफल बनाने में कथानक पूर्ण रूप से सार्थक सिद्ध हुआ है। तो इस तरह से आप इसका विश्लेषण करोगे। उसके बाद क्या है, तीसरा प्रश्न है, अगर यहाँ दिया है तो हम एक बार देख लेते हैं, बाकी के इसके हम कल के वीडियो में करेंगे, लेकिन फिर भी क्योंकि एक प्रश्न यहाँ है तो हम इसे देख लेते हैं। कोमा और ध्रुव स्वामिनी की तुलना करनी है। देखिए कोमा और ध्रुव स्वामिनी की तुलना आप कैसे करोगे, आपको पता होना चाहिए कि कोमा के चरित्र की क्या विशेषताएं हैं। कोमा युद्ध विरोधी है, प्रकृति से प्रेम करती है, इसके साथ साथ प्रेमी हृदय है, शकराज से प्रेम करती है, त्याग और बलिदान करने में पीछे नहीं हटती, मर्यादा में रहना उसे अच्छी तरह से आता है, लेकिन इसके साथ साथ दार्शनिक भी है और तार्किक विचारधारा की स्त्री भी है। कौन? कोमा। इसके बाद ध्रुव स्वामिनी की अगर बात करें तो वो विवश और विवश भी है और दुख की शिकार है, भावुक भी है लेकिन सहृदय नारी भी है, बुद्धिमान और वीर भी है, स्वाभिमानी स्त्री है, सच्ची प्रेमिका है, लेकिन उसमें विद्रोह के भाव भी हैं और व्यवहार कुशल भी है। ये जब आपको चरित्र का पता होगा, दोनों के चरित्र का पता होगा तो आप ये बता सकते हैं। लेकिन उससे पहला काम आपको क्या करना है, आप एक भूमिका बनाओगे और भूमिका में आप बताओगे कि ये जो ये ध्रुव स्वामिनी नाटक है, ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचयिता कौन है, जयशंकर प्रसाद है। उनके द्वारा रचित जो नाटक है ध्रुव स्वामिनी, उसके प्रमुख पात्र हैं कोमा और ध्रुव स्वामिनी। और दोनों पात्रों की अगर तुलना की बात करें तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं। और अंत में आप इसका निष्कर्ष ज़रूर लिखोगे, क्योंकि जो ध्रुव स्वामिनी है ये कोमा के मुकाबले ज़्यादा सशक्त पात्र हैं, इसीलिए तो नाटक का नामकरण ध्रुव स्वामिनी के नाम पर हुआ है। कोमा के मुकाबले ये एक अच्छा पात्र है, यह एक सशक्त पात्र है, ये एक सशक्त स्त्री है, वीर स्त्री है, स्वाभिमानी स्त्री है, बुद्धिमान स्त्री है कोमा के मुकाबले। कोमा का सिर्फ इतना रोल है कि वो शकराज को समझाती है, उससे प्रेम के भावों को अभिव्यक्त करती है, लेकिन ध्रुव स्वामिनी समय के साथ और परिस्थितियों के साथ विद्रोह करने के लिए तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर अंत में निष्कर्ष में आप क्या बताओगे कि कोमा और इसकी तुलना जब हमने की है तो उसमें ध्रुव स्वामिनी एक सशक्त और वीर स्त्री पात्र के रूप में आई है, इसीलिए नाटककार ने इस नाटक का नामकरण ध्रुव स्वामिनी के नाम पर किया है। तो इस तरह से आप अपने विचारों को अभिव्यक्त कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए दोनों के चरित्र का आपको पता होना ज़रूरी है। इसके चरित्र चित्रण मैं आपको करवा चुकी हूँ, आप वहाँ से ये कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो वीडियो है ये आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।